अब दोस्तों मैं हूँ आपका अपना दिविंदर संथ क्या अबला मैंने जो फिछ bütün विडियो में यह डिस्कस किया था कि बेनिफिट्स ओफ कानला था तो आपके विडियो में हम डिसकस करेंगे कि जौब जौब इन कानला जौब इन कैंदा की केनडा में जॉब कैसे ले सकते हैं और वहां पर कितनी जॉब अवेलेबल होती हैं तो वह सारी हम आज डिसकस करेंगे इसमें इस वीडियो में तो सबसे पहले जो जॉब लेने करी जॉब बैंक के तुरू अपलाई करना आप अपने नेट पे आप सर्च करें जॉब बैंक ज जो website हैu Canada government की website है Canada जो canada embassy की website पर job bank कर link availability आप उसमें like in करके अपने qualification के हिसाभ से अपने लिए जॉब डोन सकते हैं अब उसमें सारे detail होते हैं जो के वार sixthक्रा के वारे में ऐसे हैं का क्या requirement सकना experience और कौन सी language की requirement है तो यह था एक तरीके तो इसमें कि आपने अपना resume उसमें send करना वहां के एमेल आइडी दी होगी और उसमें एक बैना resume दोड़ करना और अगर आपका resume उनको पसंद आया था employer को तो वो आपको जरूर कॉल करेंगे आपकी interview लेंगे और यहां आपको बिना interview के लिए भी hire कर सकते हैं और वो आपको उसी बेस पे आपको job offer letter देंगे और LMIA भी लेके देंगे और उससे आपको जो work permit मिलने में बहुत असानी होगी तो उसके बाद जो method है उसे इलावा इसके बाद जो method आता हो आता है प्लेस्मेंट एजनसी या consultant या website के दुरू डिफरेंट वैबसाइट्स है तो दूसरी प्लेस्मेंट वैबसाइट्स हैं आप उस पे भी लॉग-इन करके डिफरेंट जॉप सर्च कर सकते हैं अपने qualification के हिसाब से अपने experience के हिसाब से या अपने resume के हिसाब से आप वहां पे job सर्च करके अपने लिए job ढूंड सकते हैं और उसी के base पे आप जो आपको job offer letter मिलेगी उसके base पे आप work permit के लिए apply कर सकते हैं या placement agencies भी और consultant भी आप उनको भी directly approach कर सकते हैं और अपना resume उन चाल जीद हैं वह आपको pay करने पड़ेंगे तो यह था एक और method तो उससे एक इसके इलावा जो third method है वो यह है कि आप directly companies की website पे भी apply कर सकते हैं जो जो companies है Canada में आप सर्च कर सकते हैं जो companies Canada में operate करती हैं जो भी employers है Canada में आप उनकी जो उनकी companies हैं उनकी firms हैं जो उनका कोई पर आप लॉग इन करके उनको डिरेक्ट भी अपना रिज्यूम भेज के अपने लिए जॉब सर्च कर सकते हैं और Canada में thousands of jobs are advertised every day means like हजारों jobs रोज advertised होती है Canada में आप कहीं आपको कहीं ना कहीं अपने लिए कुछ अच्छी जॉब मिल सकती हैं आपके लिए बहुत जादो options available available हैं वहां पर अगर सर्च करेंगे तो जो मैं जो चाहता हूं कि आप डिरेक्ट ली अप्लाई करिए किसी एजन्ट के थूरू जाने से इलावा है कि आप खुद अपनी effort करके अपने अप्लाई करिए और आपको इसमें जरूर सफलता मिलेगी तो जो एक जो सबसे असान त जोब डूंढ़ी है और आप उसकी इंटरीविव वहां पर इंटरीविव दीजिए क्योंकि प्रस्टनली प्रेजन्ट होना इंटरिव में एक और बात है डिरेक्टली जाना एक और बात होती है बजाए कि इसके आप नेट के थूरू सर्च कर रहे हैं तो अगर आप आप एक employer को convince कर सकते हैं और वो आपसे आपसे बहुत सैटिसफाइड है अगर आपकी qualification वे रहे से आपके presentation स्टाइल से तो आपको जरूर हायर करेगा और वो आपको वहाँ पे job offer letter देगा और उसके बाद वहाँ आपको लेके देगा जो आपको work permit लेने में बहुत मदद करेगा क्य तो आपको लेके देगा और आप उसके base पे अपना work permit apply करेंगे तो ये था आज का सारा वीडियो जिसमें मैं आपको explain करना चाहता था कि जौब आपने कैसे लेनी हैं और वहाँ पे हजारों जौब डोटाइज होती हैं और आप अगर आप वहाँ पे try करेंगे तो आपको ज कैनेडा के वर्क पर मिल के लिए तो ये थी मेरी आज की वीडियो अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई है तो आप इसको like करिए share करिए और मेरे चैनल को subscribe करिए ताकि आपको मेरे जो नई वीडियो किया notification time to time मिल सके और बाकी अगर आप कोई भी help चाते हैं मेरे से को कोई भी आप फाइल बनवाना चाते हैं वर्क पर मिट के लिए या टूरिस्ट वीजा के लिए या कोई भी ऐसा वीजा जिसमें आप मेरी help चाते हैं तो मैं आपके आप मेरे को मेरे phone पर contact कर सकते हैं जो मैंने description में दिया हुए तो मैं आपको मैं फाइल बनाने के कोई भी ही लेता है तो हम मुझे directly contact कर सकते हैं मेरे phone पर call करके appointment fix करते हैं मेरे अफिस आके मिल सकते हैं okay bye